Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं पोइम जिसका नाम है The Election, जो कि सीताकांत महापात्रा के द्वारा लिखी गई है। सो, इस पॉइंट में बेसिकली इलेक्शंस के बारे में बताया गया है कि जब इलेक्शन का टाइम आता है तब लीडर्स का जो बिहेवियर होता है वो किस तरीके का हो जाता है, एंड इसके साथ ही जो कड़वी सच्चाई है इलेक्शंस की, लोगों का उनको वोट देने की और उनके द्वारा जो भी वादे वगैरह किए जाते हैं उन सब के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से लोग सरकार को चुनते हैं और सरकार के द्वारा जिस भी तरीके के काम किए जाते हैं वो प्रॉपर बैलेंस में नहीं होते हैं। तो उन सब बातों के बारे में इस पॉइंट में बताया गया है। मेनली यहाँ पर जो सीताकांत महापात्र है उन्होंने व्यंग्य किया है इलेक्शन की जो कंडीशंस होती हैं, जिस तरीके से लीडर्स का बिहेवियर होता है इलेक्शन के टाइम पर, उसके बारे में बताया है। एंड इसके साथ ही किस तरीके से जब वो जीत जाते हैं तब उनका जो बिहेवियर है वो पूरी तरीके से चेंज हो जाता है। तो वो सारी बातें इस पॉइंट में बताई गई हैं। सो, अगर आपका क्वेश्चन आता है किसी भी टाइप से इस पॉइंट से रिलेटेड, तब आपको जो अपना आंसर है वो अगर आप हो सके तो अपना आंसर पॉइंट्स के अकॉर्डिंग लिखा करो। इससे क्या होता है कि आपका जो राइटिंग स्टाइल है, जो आंसर राइटिंग है वो ज़्यादा अच्छी लगती है। पॉइंट्स चाहे आप दो बना दो, तीन बना लो, बट पॉइंट्स ज़रूर बनाया करो। एंड इसके साथ ही जो इंट्रोडक्शन यहाँ पर है, अगर इस पॉइंट से रिलेटेड स्टैंजा भी आती है तो स्टैंजा में भी जो एक पॉइंट बनता है रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट और एक होता है एक्सप्लेनेशन। रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट में आपको सबसे पहले ये बताना होता है कि ये जो स्टैंजा की लाइंस हैं ये किस पोइम में से आई हैं और इसके पोइट का क्या नेम है। उसके बाद आप जो इंट्रोडक्शन वाली बातें हैं वो सारी बातें वहाँ पर रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट में भी लिख सकते हो। एंड इसके अलावा अगर इस पॉइंट से रिलेटेड कोई लॉन्ग क्वेश्चन आता है तब आपको पूरी समरी लिखनी होती है, बट अगर आप उससे पहले एक पॉइंट इंट्रोडक्शन का बना देते हो और उसमें थोड़ी सी बातें बता देते हो कि ये जो पॉइंट है वो किस बात पर बेस्ड है वो वाली बात, और इसके अलावा एक थीम का पॉइंट बना देते हो, तो इससे आपका जो आंसर है वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है introduction. Sitakant Mahapatra is an Oriya writer belonging to the post colonial era. जो सीताकांत महापात्रा है वो एक ओरिया राइटर है, यानी कि कहाँ से बिलोंग करते हैं, उड़ीसा से। एंड ये किस टाइम पीरियड में है, तो ये पोस्ट कॉलोनियल ईरा से बिलोंग करते हैं। इन हिज राइटिंग, इनकी जो राइटिंग है, जितनी भी पोइम्स वगैरह हैं, he tries to go against the trend of romanticising the past. तो देखो पहले के जो पोइम्स होते थे उसमें क्या होता है कि जो पास्ट है उसके बारे में या फिर कल्पनाओं से भरी हुई ज़्यादा पोइम्स लिखी जाती हैं, रोमांटिक पोइम्स जिसे कह देते हैं। बट इन्होंने क्या किया कि उस टाइम पे जो ट्रेंड चल रहा था उसके विरुद्ध इन्होंने क्या है, instead focus on the reality, इन्होंने उस टाइम की जो रियलिटी थी उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया। And the presence of the moment, और उस टाइम पे जो कुछ भी हो रहा था, जो भी मोमेंट्स वगैरह थे, जो रियलिटी थी उस प्रेजेंट टाइमिंग की, उसके बारे में ज़्यादा पोइम्स इन्होंने लिखी हैं।
The reality in his work is not what we see or perceive with our eyes. तो यहाँ पर ये जो रियलिटी लिखते हैं वो वो वाली रियलिटी नहीं है जो कि हम सिर्फ अपनी आँखों से देखते हैं और परसीव करते हैं। ये रियलिटी है द रियलिटी ऑफ लाइफ, जो लाइफ में रियल है उसके बारे में बात करते हैं। जो भी हमारे रियल एक्सपीरियंसेस होते हैं उनके बारे में ही ज़्यादा बातें करते हैं। The poem the election is based on the post colonial disillusionment. तो ये जो पोइम है इलेक्शन, इसमें मेन क्या है कि जो पोस्ट कॉलोनियल ईरा था उस टाइम पे जो डिसइल्यूजमेंट था, यानी कि एक प्रकार का जिसे भ्रम कर देते हैं, है ना, तो उसके बारे में ज़्यादा बताया गया है कि किस तरीके से इलेक्शन के टाइम पर लोगों के साथ बड़े-बड़े वादे किए जाते हैं, उन्हें कल्पनाओं की दुनिया में रखा जाता है और बाद में सब कुछ चेंज हो जाता है। The poem is a narrative of an election day in India. तो ये जो पोइम है वो एक प्रकार की नरेटिव पोइम है जिसमें किसके बारे में बताया गया है कि इंडिया में इलेक्शन वाले दिनों में क्या होता है। A politician is the narrative of the poem. तो जो पॉलिटिशियन है वो क्या है, नरेटिव है इस पोइम का। Who has come to campaign for the vote in a remote area, जो कि इलेक्शन के टाइमिंग्स में जो रिमोट एरियाज होते हैं, पिछड़े हुए जो क्षेत्र होते हैं जहाँ पर लोग रहते हैं, वहाँ पर जाते हैं वोट्स के लिए। आदिवासी एरिया कह दो, ठीक है, इन एरियाज़ में जाते हैं वोट्स के लिए। और जब सरकार बन जाती है या इलेक्शंस हो जाते हैं उसके बाद इस एरिया में ना तो वो जाते हैं ना ही इन लोगों का हालचाल पूछते हैं। The poem is a satire on the rule of the people in India. तो यहाँ पर ये जो पोइम है ये एक व्यंग्य है, किसके ऊपर, इंडिया में जो डेमोक्रेसी वर्ड है, जो रूल ऑफ पीपल है, इसके ऊपर एक व्यंग्य है। क्योंकि बात तो ये कही जाती है कि जो इंडिया है वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पर लोगों का रूल है, लेकिन यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि ये सिर्फ नाम है, रह चुका है, ये सिर्फ बातें हैं जो हम कहते हैं, लेकिन रियलिटी में क्या होता है कि जैसे ही लोग चुन लिए जाते हैं, लीडर्स चुन लिए जाते हैं, तो उन लोगों के पास सारी पावर आ जाती है और वो लोग रूल करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है theme. In the beginning, poem की स्टार्टिंग में we find that he has criticise the politician. Starting में जो पोइट है वो क्या करते हैं कि पहले तो पॉलिटिशियंस जितने भी लीडर्स वगैरह हैं उनको क्रिटिसाइज करते हैं, उनकी आलोचना करते हैं। But with at the end of the poem, लेकिन पोइम जैसे जैसे ख़त्म होने वाली होती है तब हमें पता चलता है कि उन्होंने the criticism move from the rulers to the commoners, कि पहले तो वो जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके ऊपर क्रिटिसाइज़ करते हैं और बाद में वो जो कॉमनर्स हैं मीन्स जो लोग हैं उनके ऊपर भी क्रिटिसाइज़ करते हैं, उन्हें भी आलोचना करते हैं। And the failure of democracy is revealed. इसके साथ ही वो ये भी बताते हैं कि किस तरीके से जो इंडिया है उसमें जो डेमोक्रेसी है वो धीरे-धीरे फेल होती जा रही है, सिर्फ नाम की रह गई है। इसके बाद आप लिख सकते हो समरी या subject matter of the poem. इस तरीके से आप पॉइंट बनाओगे। उसके बाद अब आपको लिखनी है पूरी समरी।
In the first stanza, starting stanza में the narrator the politician says that, तो यहाँ पर जो नरेटर है वो क्या कहते हैं कि ये जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो क्या कह रहे हैं टू द विलेजर्स, जो पॉलिटिशियन है वो विलेजर्स को कह रहे हैं that the jeep of politicians crawl on the road to reach them, कि जैसे ही इलेक्शंस के दिन आते हैं तब पॉलिटिशियन क्या है कि इन रिमोट एरियाज़ में जाते हैं और ये जो एरिया होते हैं तो वहाँ पर पिछड़े जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर ये अपनी जीप पर जाते हैं और ये जो जीप है वो रोड के ऊपर क्रॉल करती है, मीन्स रेंगती हुई धीरे धीरे जाती है। The jeep does not run, कि ये जो जीप है वो तेज़ी से नहीं चल पाती है। क्यों नहीं चल पाती? क्यों? आ, मतलब इन्होंने कहा है नॉट रन बट क्रॉल, कि ये तेज़ी से नहीं चल पाती बल्कि ये रेंगती जाती है। इसका मीनिंग क्या हुआ? Signify the worst condition of the road in remote areas. इसका मीनिंग ये है कि वो जो एरिया है वहाँ की जो रोड्स हैं उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसी कारण वहाँ पर कोई भी जीप या कार तेज़ी से हम नहीं चला सकते हैं। Rallies of the politicians are accompanied by music, applaud, noise, hooting, etc., which is quite strange as such things rarely happen in the villagers, particularly under the burning sun. तो यहाँ पर कहा गया है कि जब इलेक्शंस के दिन आते हैं तब ये जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं ये क्या करते हैं, अपनी जीपों पर आते हैं, बहुत सारे लोग इनके साथ होते हैं, शोर आ रहा होता है, म्यूज़िक बज रहा होता है, नारेबाजी लग रही होती है। तो ये सारी चीज़ें जब होती हैं तब वहाँ पर रहने वाले जो लोग होते हैं उनके लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अजीब होती हैं। क्यों? क्योंकि ये जो टाइम होता है ये पाँच साल के बाद ही आता है जब ये लोग इस तरीके से रैलीज निकालते हैं और सन इतनी यानी कि गर्मी होती है तभी भी ये जो लोग हैं वो आते हैं, नारेबाजी करते हैं। तो उसके बारे में कहा गया है। All this happen for the sake of common will, और ये सब होता किसके लिए है? सिर्फ और सिर्फ लोगों के वोट के लिए। Democracy which is important in India, जो डेमोक्रेसी है वो इंडिया में इम्पोर्टेंट है। ब्रैकेट वाली लाइन आपको नहीं लिखनी है। The politicians force the villagers to acknowledge the problem and the difficulty he has faced by travelling to their village on criss cross geometry. Geometry का मीनिंग क्या है? इरेगुलर एंड रफ रोड्स। तो यहाँ पर जो पॉलिटिशियंस हैं वो विलेजर्स के को यानी कि जो प्रॉब्लम्स है, डिफ़िकल्टीज़ के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पर आपके पास पहुँचे हैं आपके वोट के लिए, जबकि यहाँ का जो एरिया है, ये जो विलेज में जो रोड्स वगैरह हैं वो किस तरीके से इरेगुलर है, रफ है। यहाँ पर क्या होता है कि जो पॉलिटिशियन है वो कहते हैं कि ये जो सरकार है इसने कुछ भी डेवलपमेंट नहीं की है, अभी भी आपका जो विलेज है, यहाँ की जो सड़कें हैं वो किस तरीके से क्रीज क्रॉस है, है ना। तो ये कहते हैं कि आप हमें वोट दो जिससे कि हम इन सब चीज़ों में सुधार कर सके। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि लोगों को झूठी आसें दी जा रही हैं।
If we go deeper into the words, we find how politicians who were supposed to be the servant of the public iron, uh, ironically become their master and vice versa. तो यहाँ पर कहा गया है कि अगर हम इनके जो वर्ड्स हैं उसके ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा सोचते हैं तो हमें पता चलेगा कि ये जो डेमोक्रेसी वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है? रूल ऑफ़ पीपल लेकिन ऐसा नहीं है। ये चीज़ हम सपोज करते हैं कि ये जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं ये पब्लिक लोगों के सर्वेंट है, बल्कि इसके ऑपोजिट होता है। जैसे ही उनकी सरकार बन जाती है तब ये जो लोग हैं ये सर्वेंट नहीं, ये मास्टर बन जाते हैं। किन के? पब्लिक के मालिक बन जाते हैं। Thus, now that democracy has made them master, their leaving of a comfort zone from for the people would be a kind of gratitude on people. फिर ये जो लोग हैं ये मास्टर बन जाते हैं और ये जो लोग होते हैं वो क्या है, their leaving of a comfort zone, और वो अपना यानी कि जब इलेक्शंस होते हैं तब क्या है कि ये अपना कंफर्ट जोन को छोड़कर लोगों के पास आते हैं ताकि जो लोग हैं वो इन्हें ग्रेटिट्यूड यानी कि इनके जो बातें हैं, इनका जो बिहेवियर ये इतना अच्छा बना लेते हैं इलेक्शन के टाइम पर कि जो लोग हैं वो इनके बिहेवियर से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाएं और इन्हें वोट दे दें और मीन्स ग्रेटिट्यूड दे दें। इसके बाद आगे कहा गया है in the second stanza, second stanza में कहा गया है the politician says that, politicians कहते हैं the villagers are not affected by the dark longings, their hard work done by them on poster markings, sorry making symbols, campaigning speech and the handbills etcetera, because they have their own sorrow and grief that surpass the issue of the state. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि ये जो पॉलिटि पॉलिटी पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो क्या कहते हैं कि ये जो विलेजर्स हैं इन्हें किसी उनकी जो मेहनत है कि उन्होंने किस तरीके से पोस्टर बनाए हैं, उन्होंने यहाँ पर आए हैं, इन्होंने अपने सिंबल्स बनाए हैं, किस तरीके से ये स्पीच वगैरह देते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से इन विलेजर्स के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये खुद अपने ही जो ग्रीफ है यानी कि दुख है, सोरो है, उसी में फंसे हुए हैं। जो भी इनकी परेशानियां हैं ये उसी में इतने ज़्यादा उलझे हुए हैं कि पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा चाहे कुछ मर्जी कर लिया जाए, चाहे वो जितने मर्जी नारेबाजी लगा दें, पोस्टर्स लगा दें, इन लोगों के ऊपर कोई भी अफेक्ट होने वाला नहीं है। However it is the griefs of the commoners that help him to gain power. तो ये कहते हैं कि ये जो पोस्टर वगैरह हैं, ये जो स्पीच है, इनसे कोई मतलब नहीं है, इनसे वो वोट लोगों के हासिल नहीं कर सकते। तो वो किस तरीके से लोगों के वोट हासिल करेंगे कि वो लोगों को क्या है कि उनका जो ग्रीफ है, उनका जो दुख है, उसके लिए वो कहेंगे, सहानुभूति दिखाएंगे, ठीक है, उनके साथ अच्छा बिहेवियर करने की कोशिश करेंगे और इस तरीके से उनको अपनी बातों में फंसा लेंगे और अपनी उनकी जो वोट्स वगैरह हैं वो ले लेंगे अपनी तरफ। The politician emotionally triggers their problem to gain favour and ultimately succeed in gaining votes as well. कि ये जो लोग होते हैं वो इमोशनली क्या है कि लोगों को उनके प्रॉब्लम्स के थ्रू अपना बना लेते हैं और जो वोट्स होते हैं वो पाने में सक्सेस हो जाते हैं। इन द थर्ड स्टैंजा, और थर्ड स्टैंजा में the narrator says that, narrator कहते हैं villagers have killed desire in their hearts as they know well that their condition will never be change. कि जो विलेजर्स हैं वो क्या है कि अपनी जो डिज़ायर है उन्हें अपने हार्ट में ही, अपने मन में ही ख़त्म कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि उनकी कंडीशन कभी भी चेंज नहीं हो सकती है, यानी कि कोई मर्जी सरकार आ जाए, ठीक है, इनकी जो कंडीशन है ये ऐसी की ऐसी ही रहेगी। ये जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं ये सिर्फ वोट के लिए इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। However they have hope in their hearts that their future progeny may be able to live in a better way. फिर भी कहीं ना कहीं उनके मन में एक होप होती है कि शायद ये जो सरकार है वो कुछ अच्छा कर दे, उनकी जो लाइफ है, उनका जो एरिया है उसमें थोड़ा बहुत सुधार कर दे, ऐसा इनकी होप होने लग जाती है। This make them look on the face of a politician which is tired ashy as he has left his comfort zone for the sake of the votes. और ये जो पॉलिटिकल लीडर्स वगैरह होते हैं, पॉलिटिशियंस होते हैं, इनका जो फेस है ये बहुत ज़्यादा थका हुआ दिखाई देता है, ऐशी दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि ये वोट के लिए अपना कंफर्ट जोन छोड़कर आते हैं। पहले तो ये एसी वगैरह में रहते हैं और जैसे ही वोट आ जाते हैं तो तपती धूप में भी दूर दूर के जो इलाके हैं वहाँ पर जाकर लोगों के वोट मांगते हैं। In this line, in lines में one can see how people see their leaders, they consider as if they have some magical power to do something for them. तो यहाँ पर जो लोग हैं वो अपने लीडर्स को बहुत ही अलग तरीके से देखते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि ये जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं इनके पास कोई ना कोई मैजिकल पावर ज़रूर है जिससे कि वो सब कुछ चेंज कर देंगे। The people never try to bring the change on their own but instead put their hopes on the politician. तो यहाँ पर जो राइटर हैं वो कहते हैं कि ये जो लोग हैं वो खुद कोई भी चेंज लाने की कोशिश नहीं करते हैं, बल्कि ये जो होप है वो सिर्फ उन पॉलिटिकल लीडर्स पर छोड़ देते हैं। Hence they remain in the same condition for eternity. और इसी कारण वो हमेशा उसी सेम कंडीशन में रहते हैं, उनकी जो कंडीशन है वो कभी भी सुधर नहीं पाती है। इन द फोर्थ स्टैंजा, और फोर्थ स्टैंजा में the narrator expose the real face of democracy in India, कि जो रियल रियलिटी है डेमोक्रेसी की उसके बारे में बताते हैं। अकॉर्डिंग टू हिम, उनके अनुसार इट इज़ नॉट हिडन, कि ये छुपा हुआ नहीं है किसी से भी, but the very common fact that is such remote area they need to do something big और extraordinary for votes कि वो कहते हैं कि जहाँ पर इन्हें कुछ वोट्स के लिए कुछ बड़ा करना चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा करना चाहिए, ये पॉलिटिकल लीडर्स ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं। But providing cheap things like plastic, nylon, glasses etcetera during the campaign period will do. यानी कि रिमोट एरियाज़ में लोगों को प्रभावित करने के लिए, लोगों को अपनी तरफ करने के लिए, उनके वोट्स को लेने के लिए ये कुछ बड़ा नहीं करते हैं, ये छोटी-छोटी चीज़ें उनको दे देते हैं और वो जो लोग होते हैं वो छोटी-छोटी चीज़ों में ही खुश हो जाते हैं और इनको वोट दे देते हैं। The politicians thus succeed to blot out the sun. They divert people from the development and welfare by giving away the cheap goods. तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो सक्सेस हो जाते हैं, इतनी तपती हुई धूप में वो जो जाते हैं और वहाँ पर लोगों के जो इमोशंस होते हैं, उनके जो विचारधारा होती है उसको वो डाइवर्ट कर देते हैं। ये थोड़े बहुत चीप चीज़ें, जो चीप गुड्स होते हैं यानी कि सस्ती चीज़ें वगैरह उनको देकर। Thus anti democracy come into existence. इसीलिए यहाँ पर डेमोक्रेसी की जगह पर क्या आने वाली है, anti democracy. In the last stanza और लास्ट स्टैंजा में the narrator describe the failure of democracy caused not by the politician but by the commoners. तो यहाँ पर जो नरेटर है वो कहते हैं कि अगर इंडिया में डेमोक्रेसी ख़त्म होती है, फेल होती है, तो उसका मेन रीज़न पॉलिटिशियन यानी कि पॉलिटिकल लीडर्स नहीं है बल्कि खुद लोग हैं। The people on one hand become selfish in their demand and ask for livelihood to the rulers at any cost. कि ये जो लोग हैं ये कभी-कभी इतने ज़्यादा सेल्फिश हो जाते हैं अपनी डिमांड्स को लेकर, अपनी लिवलीहुड को लेकर, कि ये रूलर्स को किसी भी कीमत पर अपने वोट्स दे देते हैं। मीन्स कि यहाँ पर क्या होता है कि हम लोग ये सोचते हैं कि सरकारें पाँच साल तो, तो कुछ करेंगे नहीं, लेकिन लास्ट टाइम में जो मिल रहा है हम वही ले लें क्योंकि सरकार कुछ दे रही है, तो हम थोड़े में ही खुश हो जाते हैं और इसी कारण हम क्या है कि पाँच साल हम गुलामी करते हैं और जो थोड़ा टाइम इलेक्शन का होता है तब पॉलिटिकल लीडर्स, ये बात है। ऑन द अदर हैंड और दूसरी तरफ they talk about the soulful thing like basic right, social change etcetera. यहाँ पर क्या होता है कि जो लोग होते हैं वो क्या बातें करते हैं, सोलफुल थिंग जैसे कि उनके बेसिक राइट्स क्या हैं, उनके जो सोशल चेंजेस आ जाएगा उन सब के बारे में बातें करते हैं। They can not decide to which side they should go and ultimately fail in making the right decision. लेकिन यानी कि यहाँ पर जो लोग हैं ना वो बातें तो बड़ी-बड़ी कर देते हैं, लेकिन जैसे ही सही डिसीज़न की बात आती है तब वो कोई भी सही डिसीज़न नहीं ले पाते हैं। The social issue like inequality, class divide, poverty are not because of the politician but because of the choice of people. कि ये जितनी भी बातें हैं जैसे कि असमानता वाली या फिर हम क्लास डिवाइड कर देते हैं, जाति पाति, गरीबी, ये सब पॉलिटिशियंस के कारण नहीं है, ये लोगों ने खुद ने चूज़ किया है, ठीक है। अगर लोग चाहें तो इसमें सुधार कर सकते हैं, लेकिन वो खुद ही ऐसा नहीं करते हैं। Hence the narrator explained how a task like election, which was meant for the welfare of people, कि यहाँ पर जो नरेटर है वो कहते हैं कि ये जो इलेक्शन है उसका मेन मेन मीनिंग क्या होता है कि लोगों का भला हो सके, which could bring about the change in the country, और कंट्री में चेंज आ सके। बिकम अ मेजर टास्क, लेकिन अब ये जो टास्क है वो किस तरीके का हो चुका है, corruption and malpractice, malpractice. यानी कि यहाँ पर क्या है कि कहा तो ये जाता है कि इलेक्शन के थ्रू हम लोगों का भला करेंगे, कंट्री में चेंज लेकर आएंगे, लेकिन ये सब सिर्फ बातें हैं, इसके बाद करप्शन ही बढ़ रहा है और गलत काम ही ज़्यादा हो रहे हैं। तो यही पोइम थी। होपफुली आपको ये जो पोइम है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। इसके अलावा आप Nyi Shuruwat टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पर अपना कोई भी डाउट वगैरह होता है तो पूछ सकते हो। Thank you friends for watching my video. Thank you.